इंडिया गठबंधन आज शिवतीर्थ से फूकेगी चुनावी बिगुल, एक मंच पर होंगे शरद पवार, राहुल गांधी और उद्धव ठाकरे। पटना से तेजस्वी, रांची से सी एम समेत पंद्रह से ज्यादा दलों के नेता पहुंचे मुंबई, इंडिया गठबंधन के रैली में होंगे शामिल। कांग्रेस ना होती तो आजादी नहीं मिलती, बी जे पी ना होती तो दंगे नहीं होते, राउत का हमला। पच्चीस साल सत्ता में रहने के बाद एक बदलाव दिखाओ, देवेंद्र फडणवीस ने उद्धव ठाकरे को दिया चैलेंज। उद्धव ठाकरे ने बेटे के करियर के लिए विचारधारा छोड़ी, पवार ने बेटी के हाथ में पार्टी देने के चक्कर में पार्टी तोड़ी, फडणवीस का हल्ला बोल। मैं फिर आऊंगा ये बस कहने की बात नहीं थी, ढाई साल बाद मैं फिर आया और दो पार्टियों को तोड़कर आया, देवेंद्र फडणवीस का जोरदार हमला। बी एम सी ने भारत जोड़ो न्याय यात्रा के लिए मुंबई में कांग्रेस नेता राहुल गांधी के स्वागत के लिए लगाए गए बैनर हटाए। जब भारत मोहब्बत का देश है तो क्यों फैलाई जा रही है नफरत, न्याय संकल्प यात्रा में बी जे पी पर बरसे राहुल गांधी। इनमें इतना दम नहीं है कि संविधान बदल दे, चुनाव के बाद संविधान बदलने को लेकर राहुल गांधी की चुनौती। पुणे जिले में हत्या से सनसनी, खाना खाने बैठे लोगों पर फायरिंग, फिर धारदार हथियार से वार, घटना सी सी टी वी में कैद। मुंबई में राहुल गांधी की पदयात्रा में पहुंची स्वरा भास्कर, बोली कोई भी ऐसा नहीं कर रहा। सिद्धू मूसेवाला की मां ने बेटे को दिया जन्म, पिता ने सोशल मीडिया पर बच्चे की शेयर की फोटो, कहा परिवार स्वस्थ है। सांताक्रूज, कुर्ला, घाटकोपर, चेंबूर, मुंबई के बारह ब्रिजों पर सफर होगा आसान, बी एम सी ने पूर्वी उपनगरों में फ्लाईओवर्स की मरम्मत करने का लिया निर्णय। पी एम नरेंद्र मोदी को अधीर रंजन चौधरी ने लिखा पत्र, कहा आपकी यात्रा के कारण दिल्ली में लगता है traffic jam. Mumbai Delhi expressway link road पर नया अपडेट, फरीदाबाद सेक्टर एट से तिगांव तक ऊंची बनेगी सड़क। चालीस मिनट में सी एस एम टी से पहुंच जाएंगे थाने, जल्द शुरू होगा ईस्टर्न फ्रीवे विस्तार का काम। गुजरात यूनिवर्सिटी में विदेशी छात्र पर असामाजिक तत्वों ने किया हमला, नारेबाजी और पथराव। फिर विवादों में शिंदे गुट के नेता महेश गायकवाड़, बिल्डर सदीन बशर खान ने लगाया पांच करोड़ रंगदारी मांगने का आरोप। भड़काऊ भाषण देने पर मनोज जरांगे के खिलाफ एक और केस दर्ज, पंद्रह दिनों में नौवीं F I R. R C B fans के लिए बड़ी खुशखबरी, I P L से पहले हुई विराट कोहली की वापसी, जल्द कैंप में होंगे शामिल।